जब मैं चौथी कक्षा में था तो एक दिन मेरी अध्यापिका ने हमसे कहा, जितनी संख्याएँ हैं उतनी ही सम संख्याएँ भी हैं। सचमुच? मैंने सोचा। खैर हाँ, दोनों की संख्या सीमित है, इसलिए मुझे लगता है कि उनकी संख्या समान है। लेकिन सम संख्याएँ पूर्ण संख्याओं का केवल एक भाग होती हैं। सभी विषम संख्याएँ शेष रह जाती हैं, इसलिए सम संख्याओं से अधिक पूर्ण संख्याएँ होनी चाहिए, है ना? अध्यापिका की बात को समझने के लिए सोचते हैं कि दो सेटों के समान आकार का होने का क्या मतलब है। मेरा क्या मतलब है जब मैं कहता हूँ कि मेरे दाहिने हाथ में उतनी ही उंगलियाँ हैं जितनी मेरे बाएँ हाथ में है। बेशक मेरे प्रत्येक उंगली पर पाँच उंगलियाँ हैं, लेकिन वास्तव में ये उससे कहीं अधिक सरल है। मुझे गिनने की ज़रूरत नहीं है, मुझे केवल ये देखना है कि मैं उनकी बराबरी कर सकता हूँ। हम सोचते हैं कि कुछ प्राचीन लोग जो ऐसी भाषाएँ बोलते थे जिनमें तीन से अधिक संख्याओं के लिए शब्द नहीं थे, इस प्रकार के जादू का उपयोग करते थे। उदाहरण के लिए, आप ये पता लगाने के लिए प्रत्येक भेड़ के लिए एक पत्थर अलग रख सकते हैं कि कितनी भेड़ें बाहर हो गई और भेड़ें कब वापस आती हैं। उन्हें एक एक करके वापस रख दें ताकि वास्तव में गिनती किए बिना ही आपको पता चल जाए कि कोई गायब है या नहीं। गिनती से अधिक मौलिक होने के मिलान के एक और उदाहरण के रूप में अगर मैं एक खचाखच भरे सभागार में बात कर रहा हूँ, जहाँ हर सीट पर कब्जा कर लिया गया है और कोई भी खड़ा नहीं है, मुझे पता है कि दर्शकों में लोगों की संख्या के बराबर ही कुर्सियाँ हैं, भले ही मैं नहीं जानता कि उनमें से कितने हैं। जब हम कहते हैं कि दो सेट एक ही आकार के हैं तो वास्तव में हमारा मतलब यह है कि उन सेटों के तत्वों को किसी तरह से एक एक करके मिलान किया जा सकता है। मेरी चौथी कक्षा के शिक्षक ने हमें एक पंक्ति में रखी गई पूर्ण संख्याएँ दिखाई और प्रत्येक के नीचे उसका दोगुना लिखा था। नीचे की पंक्ति में सभी सम संख्याएँ हैं और हमारे पास एक से एक मिलान है, अर्थात जितनी संख्याएँ हैं उतनी ही सम संख्याएँ भी। पर हम इस बात से चिंतित हैं कि सम संख्याएँ पूर्णांकों का केवल एक हिस्सा लगती हैं। पर क्या आप भरोसा कर सकते हैं कि मेरे दाएँ हाथ में बाएँ हाथ की जितनी उंगलियाँ नहीं हैं? बेशक नहीं। यदि आप तत्वों को किसी तरह से मेल करने की कोशिश करते हैं और ऐसा नहीं होता है तो इससे हमें किसी बात पर भरोसा नहीं होता। यदि आप कोई ऐसा तरीका ढूंढ सकें जिससे दो सेटों के तत्व मेल खाते हों तो हम कहेंगे कि उन दोनों सेटों में तत्वों की संख्या समान है। क्या आप सभी अंशों की सूची बना सकते हैं? यह कठिन हो सकता है क्योंकि अंश बहुत सारे हैं और ये पता नहीं है कि किसे पहले रखना है या निश्चित नहीं है कि वो सभी सूची में है या नहीं। फिर भी एक बढ़िया तरीका है जिससे हम सभी अंशों की सूची बना सकते हैं। ये काम 18वीं सदी में जॉर्ज कैंटर ने पहली बार किया। सबसे पहले हम सभी अंशों को एक ग्रिड में रखते हैं। वो सब वहाँ हैं। जैसे आप 117 बटा दो को 117वीं पंक्ति और 243वें कॉलम में पा सकते हैं। अब हम ऊपरी बाएँ सिरे से शुरू करके तिरछे ढंग से आगे पीछे स्वीप करके इसकी सूची बनाते हैं, जिस दौरान हम दो बटा दो जैसे किसी भी अंश को छोड़ देते हैं, यदि वो पहले से चुनी गई संख्या को ही दोहराता है। हमें सभी अंशों की एक सूची मिलती है, जिसका अर्थ है कि हमने पूर्ण संख्याओं और भिन्नों के बीच एक से एक मिलान बनाया है। ये तथ्य के बावजूद कि हमने सोचा कि शायद अधिक अंश होने चाहिए। अच्छा, यही वो जगह है जहाँ ये वास्तव में दिलचस्प हो जाता है। आप जानते होंगे कि सभी वास्तविक संख्याएँ यानी संख्या रेखा पर सभी संख्याएँ भिन्न नहीं होती, जैसे दो और पाई का वर्गमूल। इस प्रकार की कोई भी संख्या इर्रेशनल कहलाती है, इसलिए नहीं कि ये पागलपन है या कुछ और, बल्कि इसलिए कि अंश पूर्ण संख्याओं के अनुपात में है।
और इसलिए उन्हें रैशनल कहा जाता है। मतलब बाकी सब नॉन रैशनल यानी इरैशनल हैं। इरैशनल को अनंत गैर दोहराए जाने वाले दशमलवों द्वारा दर्शाया जाता है। तो क्या हम पूर्णांकों और रैशनल और इरैशनल सभी दशमलवों के सेट के बीच वन टू वन मैच बना सकते हैं? यानी क्या हम सभी दशमलव संख्याओं की सूची बना सकते हैं? कैंटर ने दिखाया कि आप ऐसा नहीं कर सकते। ऐसा नहीं है कि हमें पता नहीं है, बल्कि ऐसा नहीं किया जा सकता है। देखिए, मान लीजिए आप दावा करते हैं कि आपने सभी दशमलवों की एक सूची बना ली है। मैं एक ऐसा दशमलव उत्पन्न करके आपको यह दिखाने जा रहा हूँ कि आप सफल नहीं हुए जो आपकी सूची में नहीं है। मैं अपना दशमलव एक बार में एक स्थान पर बनाऊँगा। अपनी संख्या के पहले दशमलव स्थान के लिए मैं आपकी पहली संख्या के पहले दशमलव स्थान को देखूँगा। यदि ये एक है तो मैं अपना दो बना दूँगा, अन्यथा मैं अपना एक बना लूँगा। मेरी संख्या के दूसरे स्थान के लिए मैं आपकी दूसरी संख्या के दूसरे स्थान को देखूँगा। यदि आपका वाला एक है तो मैं अपने वाले को दो बनाऊँगा, अन्यथा अपने वाले को एक बनाऊँगा। देखा ये कैसे चल रहा है? मैंने जो दशमलव तैयार किया वो आपकी सूची में नहीं हो सकता। क्यों? मान लीजिए आपका 143वां नंबर हो सकता है। नहीं नहीं, क्योंकि मेरे दशमलव का 143वां स्थान आपकी 143वीं संख्या के 143वें स्थान से भिन्न है। आपकी सूची अधूरी है, इसमें मेरी दशमलव संख्या नहीं है और आप मुझे कोई भी सूची दें, मैं यही चीज़ कर सकता हूँ और ऐसा दशमलव बना सकता हूँ जो उस सूची में नहीं है। तो हम इस आश्चर्यजनक निष्कर्ष पर पहुँच गए हैं। दशमलव संख्याओं को एक सूची पर नहीं रखा जा सकता, वे पूर्णांकों की अनंतता से बड़ी अनंतता का प्रतिनिधित्व करती हैं। तो हालाँकि हम केवल कुछ ही इर्रेशनलों को जानते हैं, जैसे कि दो और पाई का स्क्वायर रूट, अपरिमेयों की अनंतता अंशों की अनंतता से वास्तव में अधिक है। किसी ने कहा है कि रैशनल यानी अंश रात के आकाश में सितारों की तरह है, अपरिमेय इर्रेशनलों की तरह। कैंटर ने यह भी दिखाया कि किसी भी अनंत सेट के लिए मूल सेट के सभी सबसेटों से बनाया गया सेट मूल सेट से बड़ी अनंतता का प्रतिनिधित्व करता है। यानी एक बार एक अनंतता बना लेने के बाद आप उसे पहले सेट के सभी सबसेटों का सेट बनाकर एक बड़ा सेट बना सकते हैं और फिर उस सेट के सभी सबसेटों का सेट बनाकर उससे भी बड़ा सेट बनाते जा सकते हैं। तो विभिन्न आकारों की अनंतताओं की एक अनंत संख्या है। यदि ये विचार आपको असहज बनाते हैं तो आप अकेले नहीं हैं। कैंटर के समय के कुछ महानतम गणितज्ञ इन चीजों से बहुत परेशान थे। उन्होंने इन विभिन्न अनंतताओं को अप्रासंगिक बनाने की कोशिश की थी ताकि अंक गणित उनके बिना काम कर सके। कैंटर को व्यक्तिगत रूप से भी अपमानित किया गया। ये उनके लिए इतना बुरा हो गया कि उन्हें गंभीर अवसाद का सामना करना पड़ा। लेकिन आखिरकार उनके विचारों की जीत हुई। आज उन्हें मौलिक और शानदार माना जाता है। सभी शोध गणितज्ञ इन विचारों को स्वीकार करते हैं। प्रत्येक कॉलेज का गणित प्रमुख इन्हें सीखता है और मैंने उन्हें कुछ ही मिनटों में आपको समझा दिया। किसी दिन शायद वे सामान्य ज्ञान बन जाएँगे। अभी और है, हमने अभी बताया कि दशमलव संख्याओं का समुच्चय यानी वास्तविक संख्याएँ पूर्ण संख्याओं के समुच्चय से बड़ा अनंत है।
कैंटर को आश्चर्य हुआ कि क्या इन दोनों अनंतताओं के बीच विभिन्न आकारों की अनंतताएँ हैं। उसे विश्वास नहीं था कि ऐसा था, लेकिन वो इसे साबित नहीं कर सका। कैंटर का अनुमान सातत्य परिकल्पना के रूप में जाना जाने लगा। 1900 में महान गणितज्ञ डेविड हिल्बर्ट ने कंटिन्यूअम अवधारणा को गणित की सबसे अहम अनसुलझी समस्या कहा। बीसवीं सदी में इस समस्या का हल मिला, लेकिन एक पूर्णतया अनपेक्षित पैराडाइम शैटरिंग तरीके से। 1920 के दशक में कर्ट गोडेल ने दिखाया कि आप कभी सिद्ध नहीं कर सकते कि कंटिन्यूअम अवधारणा गलत है। 1960 के दशक में पॉल जे कोएन ने दर्शाया कि आप कभी भी सिद्ध नहीं कर सकते कि कंटिन्यूअम अवधारणा सत्य है। इन परिणामों का मतलब है कि गणित में ऐसे प्रश्न हैं जिनका उत्तर नहीं दिया जा सकता। बहुत ही आश्चर्यजनक निष्कर्ष। गणित को मानवीय तर्क वितर्क का शिखर माना जाता है, लेकिन अब हम जानते हैं कि गणित की भी अपनी सीमाएँ हैं। फिर भी गणित में हमारे लिए सोचने के लिए कुछ सचमुच आश्चर्यजनक चीज़ें हैं। तो आपने खूब सोच लिया है। समय के बारे में क्या यह सच में मौजूद है? इस वीडियो से जानें और इंसान की समझ की सीमा तक सफ़र करने वाले हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें।